Hello everyone, today's topic is alkanes. तो ALKANES का सबसे पहले जो जनरल फार्मूला होता है वो होता है C N H two N plus two, ठीक है, ये इनका जनरल फार्मूला होता है। Where N is the number of carbon atom. से फॉर एग्जांपल आपके पास मीथेन है, मीथेन में कार्बन कितना है, one plus H two into one plus two means C H four, which is methane. Same आप इथेन के लिए ले सकते हैं, इथेन में carbon is two, so H two into two plus two मतलब कि C two H six, this is ethane. तो ऐसे ही होते हैं सारे। एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ, जो आपके ALKENES होते हैं उनका फॉर्मूला होता है C N H two N, ठीक है, और जो आपके ALKYNES होते हैं उनका फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. This is for alkene, this is for alkyne. Now see, जितने भी आपके अल्केन हैं, मीथेन है, इथेन है, सब में ही आपका सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनता है। जैसे this is the simplest methane, ये this is the simplest methane, simplest alkane methane, ठीक है। तो यहाँ पे जो चारों बॉन्ड्स हैं वो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। पाई बॉन्ड तो इनमें होता ही नहीं है, नहीं होता है ना। पाई बॉन्ड किसमें होगा, जिसमें डबल या ट्रिपल बॉन्ड होगा। क्लियर, ऐसे तो होता है। अगर एक सिंगल बॉन्ड है तो ये सिग्मा बॉन्ड होगा हमेशा। दो बॉन्ड है तो डबल बॉन्ड में एक बॉन्ड सिंगल, सिग्मा होता है, एक बॉन्ड पाई होता है। ट्रिपल बॉन्ड होता है तो उसमें एक सिग्मा होगा, दो पाई होते हैं। तो यहाँ पे तो सारे ही सिंगल बॉन्ड है, मतलब सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड है। क्लियर। नेक्स्ट देखो, ये सारे के सारे जो बॉन्ड बने हैं ALKANES में, जितने भी बॉन्ड बनाता है कार्बन, वो S P three hybrid orbital से बनाता है, ठीक है। S P three hybrid orbital carbon का कंबाइन करता है टू फॉर्म द बॉन्ड्स। एक और बात, जितने भी कार्बन बॉन्ड बना रहा है वो सारे सिग्मा बॉन्ड बना रहा है, कोवेलेंट बॉन्ड बना रहा है, तो इसीलिए ये सारे बॉन्ड जो होते हैं ये बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। क्योंकि ये बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं तो ईजिली अटैक नहीं कर सकते अदर रिएजेंट्स नॉर्मल कंडीशंस में, इसीलिए इनको हम सैचुरेटेड हाइड्रो, हाइड्रोकार्बन या पैराफिन्स भी बोलते हैं, ठीक है। सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स या फिर पैराफिन्स। पैराफिन्स का क्या मतलब होता है, लिटिल एफिनिटी टू रिएक्ट, ठीक है।
आफ्टर this, क्योंकि ये sp3 hybrid orbital से बना रहा है तो इसकी शेप क्या होगी, टेट्राहेड्रल होगी। और इसके जो कॉर्नर्स हैं of bond, they are directed towards the corners of a regular tetrahedron. ठीक है, इसका एग्जाम्पल भी देख लेते हैं मीथेन और ईथेन का। देखो ये मीथेन का सिंपल मॉडल है, तो ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, four bonds they are directed towards the corners of the regular tetrahedron. ये दूसरा थ्री डायमेंशनल मॉडल है मीथेन का। इसमें क्या होता है, ये जो दो बॉन्ड्स हैं ये they are in the plane of paper, ठीक है, और ये बार बार फोकस से हट जाता है। ये वाला जो है, जो बोल्ड लाइन से दिखाया है, इसका मतलब है कि ये बॉन्ड्स जो है ये टुवर्ड्स ऑब्जर्वर है, और ये जो हैश लाइन से दिखाया है इसका मतलब है ये वाला जो बॉन्ड है that is away from the observer. और ये दोनों ही क्या होते हैं, अ, they are out of the plane of paper, ये वाले in the plane of paper होते हैं। वैसे ये स्टीरियो केमिस्ट्री में आता है, बट मैंने आपको अभी बता दिया, ठीक है। अगर आप sp3 hybrid structure बनाओ तो वो कैसे बनता है, ये सिंपल कार्बन है, उसके पास चार sp3 hybrid orbital होते हैं, तो ये हो गया एक, दो, तीन और ये हो गया चार, ठीक है, ये चार sp3 hybrid orbital हो गए। मीथेन है तो इसने कंबाइन करना है, इसने कंबाइन करना है विद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन तो इनमें ओवरलैपिंग होगी, ये ओवरलैपिंग होगी और यहाँ पे फिर ये सिग्मा बॉन्ड बन गया। ये वाले sp3 hybrid orbital है कार्बन के, ठीक है, तो ये ऐसे होता है। इसके बाद अगर आप सिंपल स्ट्रक्चर बनाओ तो वो कैसे बनता है, कार्बन एक हाइड्रोजन बॉन्ड, दो हाइड्रोजन बॉन्ड, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड, चार हाइड्रोजन बॉन्ड। इसमें जो ये एंगल रहता है that is this much, और ये जो लेंथ होती है कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड की that is one one ten picometre, ठीक है। सेम हम इथेन के लिए भी कर सकते हैं। Okay, this is ethane with molecular formula C two H six, और ये उसका मॉलिक्यूलर मॉडल है। दो कार्बन है, ठीक है, एंड विद सिक्स हाइड्रोजन। तो यहाँ पे ये एक सिंगल कार्बन भी sp3 hybridise होता है दोनों ही, ठीक है, और ये टेट्राहेड्रन की शेप में। टेट्राहेड्रन की शेप आप कैसे देख सकते हो, उसको रोटेट करके, ऐसे रोटेट करके आप देखो ये टेट्राहेड्रन है, ऐसे तो है, ये ऐसे होते हैं टेट्राहेड्रन, ये ऐसे ही बना है, ठीक है।
इसके बाद अगर आप इसको ओवरलैप वाले ऑर्बिटल्स बनाओगे तो वो कैसे बनाओगे? एक कार्बन यहाँ, एक कार्बन यहाँ, एक कार्बन ये, एक कार्बन ये, ठीक है। इसका आपने बनाना टेट्राहेड्रन है तो एक दो तीन चार, ऐसे इधर एक दो तीन चार, ये रफ हो गए। अब ऐसे बनाओगे वन टू थ्री फोर, इसका भी वन टू थ्री फोर, ये ओवरलैपिंग करते हैं और यहाँ पे ये हाइड्रोजन से ओवरलैपिंग होती है इन सब की, यहाँ पे ये ये ये, और ये सारे के सारे S P three hybrid orbitals हैं, ठीक है। अगर आप इसका सिंपल वाला स्ट्रक्चर देखो, मतलब कि ये वाला, तो ये कैसे बनेगा? कार्बन अटैच टू कार्बन, ऐसे, ये सारे हाइड्रोजन है। ये वाला जो बॉन्ड एंगल है ये होता है 154 पिकोमीटर, ये वाला 110 picometre. This was the overlap orbital वाला डायग्राम, और ये सिंपल डायग्राम है। और ये बॉन्ड एंगल जो होता है ये सेम होता है 104 डिग्री 20 ठीक है। इसके बाद जो आपके हायर ALKANES होते हैं, मतलब कि टू से ऊपर थ्री एंड सो ऑन, तो उस केस में क्या होता है, सारे ही ऐसे टेट्राहेड्रन होते हैं। तो थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर में जब आप ऐसे बनाते हो ना, जैसे ये दिस इज़ योर प्रोपेन, अगर वैलेंसी हाइड्रोजन से सेटिस्फाई करें तो this is your propane. But actual structure ऐसे नहीं होता है। जो एक्चुअल थ्री डी स्ट्रक्चर होता है वो ऐसे जिगजैग होता है, ठीक है। बट सिंप्लिसिटी के लिए हम प्लेनर स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। इसके बाद आता है classification of carbon in alkanes. Classification of carbon को आप क्लासिफि-, कार्बन की क्लासिफिकेशन चार में कर सकते हो, primary carbon, secondary, tertiary, quaternary. Primary carbon वो होगा, ये है ना प्राइमरी कार्बन, प्राइमरी कार्बन वो होगा जिसके साथ या तो एक कार्बन अटैच हो या कोई भी कार्बन अटैच ना हो, ठीक है। और सेकेंडरी वो होगा जिसमें आपके साथ दो कार्बन, उस कार्बन के साथ दो कार्बन अटैच हो। टर्शरी में तीन कार्बन अटैच होंगे, क्वाटरनरी में चार कार्बन अटैच होंगे, ठीक है। अब जैसे इसमें देखो, यहाँ पे हम इधर से शुरू करते हैं, ये फर्स्ट कार्बन है, इस कार्बन के साथ, इस कार्बन के साथ सिर्फ एक कार्बन अटैच है, तो इसलिए ये हो गया प्राइमरी कार्बन, ठीक है।
इस कार्बन के साथ देखो, इस कार्बन के साथ वन टू थ्री, तीन कार्बन अटैच है, तो ये हो गया टर्शरी कार्बन। इस कार्बन के साथ इधर एक और इधर एक, दो कार्बन अटैच हैं, तो ये हो गया सेकेंडरी। इस कार्बन के साथ one two three four carbon attach हैं, तो ये हो गया क्वाटरनरी। बाकी का ये, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये सारे के सारे प्राइमरी। इसी के बेसिस पे आता है what is primary, secondary, tertiary hydrogen. तो वो बहुत इजी है। प्राइमरी कार्बन के साथ जितनी भी हाइड्रोजन लगी होंगी वो सारी प्राइमरी हाइड्रोजन होंगी। सेकेंडरी के साथ जितनी भी हाइड्रोजन लगी होंगी वो सेकेंडरी हाइड्रोजन होंगी। टर्शरी के साथ जितनी लगी होंगी वो टर्शरी होंगी। क्वाटरनरी के साथ कोई भी हाइड्रोजन नहीं लगी होती, ठीक है ना। तो क्योंकि उसमें चार कार्बन अटैच होती हैं तो इसलिए क्वाटरनरी हाइड्रोजन नहीं होता। Now natural sources of alkane. तो मेन दो ही नेचुरल सोर्स हैं, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस। आपको पेट्रोलियम पता है, आपको अर्थ के, अर्थ के सरफेस में मिलता है, ठीक है। And petroleum and natural gas both are mixture of hydrocarbons. Now if you talk about method of preparation of alkane, तो हमारे पास मेजर सिक्स मेथड होते हैं for the preparation of alkane. सारे के सारे हमने एक एक करके स्टडी करने हैं। उसमें फर्स्ट है हाइड्रोजनेशन ऑफ अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, या इसको आप सेबैटियर एंड सेंडरसन रिएक्शन भी बोलते हो। इसमें क्या करने वाले हो आप, आप कोई भी अल्कीन या अल्काइन लेते हैं and then we add hydrogen to that in presence of catalyst. Catalyst आपका कुछ भी हो सकता है, फाइनली डिवाइडेड निकल, प्लेटिनम या पैलेडियम, ठीक है। तो जैसे सिंपल आप, अ, जनरल रिएक्शन लिख रही हूँ अभी मैं, C N H two N, ये अल्कीन है, इसमें आपने हाइड्रोजन डाला in the presence of catalyst, platinum, palladium, ठीक है, कुछ भी। तो यहाँ पे आपका क्या बन जाएगा, C N H two N plus two. ये अल्केन है ना, ये अल्कीन था, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, और ये आपका अल्केन है। से for example we have ethylene, C H two C H two. तो यहाँ पे अगर आप हाइड्रोजन ऐड करोगे in the presence of platinum, palladium, तो आपको क्या मिलेगा, C H three C H three, ethane मिलेगा, ठीक है। Same you can do for, uh, alkyne, C N H two N minus two. इसमें आपको हाइड्रोजन डालोगे, निकल डालते हो with temperature this much, so you get C N H two N plus two. Basic ले लेते हैं इथाइलिन, तो यहाँ पे जब आप डालते हो तो आपको इथीन मिल जाता है, ठीक है। अगेन प्लेटिनम पैलेडियम। याद क्या रखना है आपने इसमें, यही रखना है कि या हाइड्रोजनेशन में आ, या तो आप अल्कीन लेते हो या आप अल्काइन लेते हो। This is alkyne बेसिकली इथिलीन है। तो अल्कीन अल्काइन उसमें हाइड्रोजन ऐड करते हो in the presence of catalyst, वो आपको अल्केन देता है। अब कैटलिस्ट आप तीन ले सकते हो, क्या लोगे, या तो आप फाइनली डिवाइडेड प्लेटिनम, या फाइनली डिवाइडेड प्लेडियम, या फाइनली डिवाइडेड निकल लेते हो। बट यहाँ पे एक बात याद रखनी है, अगर आप निकल यूज़ कर रहे हो तो आपको टेम्परेचर देना पड़ता है five two five to five seven five kelvin तक का। So this is an important point and you have to learn it. इसके बाद इस रिएक्शन से आप मीथेन को प्रिपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि स्टार्टिंग कंपाउंड में ही रिक्वायरमेंट है कम से कम दो कार्बन की। तो methane can not be prepared with this reaction. Second is reduction of alkyl halide. तो अगर आप अल्काइल हैलाइड, अल्काइल हैलाइड क्या होता है, आर एक्स, ठीक है, एक्स इज एनी हेलोजन। तो अगर आप रिडक्शन ऑफ अल्काइल हैलाइड करते हो तो भी आप अल्केन प्रिपेयर कर सकते हो। इसमें भी ये दो तरह के होते हैं, या तो आप डायरेक्ट रिडक्शन कीजिए या आप इनडायरेक्ट रिडक्शन करो। डायरेक्ट रिडक्शन में आप कोई भी रिड्यूसिंग एजेंट को यूज़ करते हैं, ठीक है, रिड्यूसिंग एजेंट को यूज़ करते हैं। इनडायरेक्ट में आप ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को यूज़ करते हैं, which is R M G X. इसी को ही बोलते हैं ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट, ठीक है। तो ये आप दो से कर सकते हो। अभी हमने फर्स्ट देखना है पहले, that is direct reduction. Direct reduction में आपने क्या करना है, आपने अल्काइल हैलाइड को, अ, रिड्यूसिंग एजेंट के साथ रिएक्ट करवाना है, ठीक है। तो, अ, रिड्यूसिंग एजेंट आपका कुछ भी हो सकता है। इसमें आप मेन तीन तरह के रिड्यूसिंग एजेंट लेते हो, या तो आप जिंक और एच सी एल ले सकते हो, या आप जिंक कॉपर का पेयर ले सकते हो अलॉन्ग विद अल्कोहल। ये याद रखो आप, zinc copper pair along with alcohol, ये आपको प्रिपरेशन ऑफ ईथेन में काम आएगा। या फिर इसके अलावा आप ले सकते हो, अ, कैटलिस्ट ले सकते हो आप in presence of palladium catalyst. तो ये तीनों जो होते हैं they act as reducing agent. So मेरे पास सिंपल है आर एक्स, कोई भी अल्काइल हैलाइड है, उसमें मैंने हाइड्रोजन डाला। अभी मैं यहाँ पे जिंक और एच सी एल का ले रही हूँ फर्स्ट वाला। तो क्या होने वाला है यहाँ पे, मेरे पास R H plus H x ये बन जाएगा। से फॉर एग्जांपल मैंने लिया हुआ है, अ, नॉर्मल ब्यूटाइल ब्रोमाइड, एक दो तीन चार, ठीक है। इसमें हाइड्रोजन डाला मैंने और जिंक एच सी एल का पेयर डाला, तो क्या होगा यहाँ पे आपका नॉर्मल ब्यूटेन बन जाएगा, ठीक है। C H three C H two twice C H three plus H B R ठीक है? So this was the direct reduction second पे आते हैं which is indirect reduction using Grignard's reagent इससे पहले यहाँ पे एक बात रह गई है कि डायरेक्ट रिडक्शन में हेलोजन है ना यहाँ पे। अब आपको पता है चार हेलोजन होते हैं main fluoro chloro bromo iodo main यही। इसमें से फ्लोरीन तो ज़्यादा रिएक्ट हम नहीं करवाते क्योंकि बहुत ज़्यादा इसकी रिएक्शन बहुत ज़्यादा एक्सप्लोजिव नेचर की होती हैं। इस केस में आप क्लोरीन और ब्रोमीन ले सकते हो, यहाँ पे, ये वाले केस में। बच गया आयोडाइड। तो अगर आपने कोई भी अल्काइल हेलाइड लेना है या कोई भी मैं बोल सकती हूँ अल्काइल आयोडाइड लेना है तो उसमें फिर आपने ये वाले रिड्यूसिंग एजेंट यूज़ नहीं करनी, उसकी अलग सेपरेट रिएक्शन होती है। जैसे ही मान लो मेरे पास इथाइल आयोडाइड है तो उसमें फिर मैंने क्या डालना है, उसमें मैंने एच आई को यूज़ करना है in the presence of red phosphorus. तो यहाँ पे मेरे पास ईथेन बन जाएगा अलॉन्ग विद I to. तो ये याद रखना है। इनडायरेक्ट रिडक्शन आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से होता है, ठीक है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को पहले आप प्रिपेयर करोगे। प्रिपेयर कैसे करते हो आप? आप पहले सिंपल अल्काइल हैलाइड लेते हो, उसमें आप मैग्नीशियम डालते हो in the presence of di dry ether medium, ठीक है, ड्राई ईथर के प्रेजेंस में। तो ये आपका यहाँ पे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन जाता है। इसका दूसरा नाम क्या होगा? अल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड। सीधा ही है, R is the alkyl group, M G for magnesium, X for halide, so alkyl magnesium halide. जब ये आ जाएगा, ये फिर वाटर के साथ रिएक्ट करेगा। R M G X reacts with water. Water में भी आपको पता है क्या होता है, एच ओ एच इस तरीके से होता है, तो इसकी यहाँ से क्लीवेज होती है और जो एच वाला पोर्शन है ये आर की तरफ मूव कर जाता है और जो ओ एच वाला पोर्शन है ये एम जी एक्स को चला जाता है। Therefore I get R H plus M G, साथ में लगा होता है एक्स, साथ में लगा होता है ओ एच। मैंने गलती से एरो बना दिए, ये बॉन्ड्स हैं, सिंगल बॉन्ड, ठीक है। एग्जाम्पल लेके इसको देख लेते हैं। सी मेरे पास यहाँ पर मिथाइल आयोडाइड है, उसमें मैंने मैग्नीशियम ऐड किया in the presence of dry ether medium और मेरे पास ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बन गया, which is also called as alkyl magnesium halide. इसका क्या नाम होगा? Methyl magnesium iodide. अब ये जो है मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड, ये रिएक्ट करेगा वाटर के साथ to form methane and M G O H I, ठीक है, याद है ना, इसको करते हैं। एक बात आपने याद रखनी है कि स्टार्टिंग का जो हमने मेथड किया था hydrogenation of unsaturated हाइड्रोकार्बन्स, वहाँ पे मीथेन प्रोड्यूस नहीं हुआ था, बट इस मेथड से रिडक्शन ऑफ अल्काइल हैलाइड, इस मेथड से हम मीथेन को प्रिपेयर कर सकते हैं। वैसे हमने अलग से भी मीथेन इथेन की प्रिपरेशन देखनी है, बट स्टिल अगर आप याद कर लो कि किसमें आप मीथेन को प्रिपेयर कर सकते हो किसमें नहीं, सो वो बेनिफिशियल रहता है याद करना। अभी आगे इसको हम वाटर के साथ रिएक्ट करवाते हैं। See when this, uh, methyl magnesium iodide reacts with water, it forms methane along with magnesium hydroxide iodide. ठीक है, अब यहाँ पे आपने एक पॉइंट याद रखना है जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या याद रखना है आपने, ये जो आप कर रहे हो ना रिडक्शन ऑफ अल्काइल हैलाइड, तो ये जो अल्काइल हैलाइड आप स्टार्टिंग में ले रहे हो ये कहाँ से बनते हैं? ये अल्काइल हैलाइड आप अल्कोहल से लेते हो। कहने का क्या मतलब है कि अल्कोहल से पहले आप अल्काइल हैलाइड बनाते हो, फिर आप उससे अल्केन बना रहे हो। ठीक है, इससे अल्केन बनाने का प्रोसेस, इसका, इस प्रोसेस का क्या नाम है? रिडक्शन। रिडक्शन है ना इसका नाम, या तो वो डायरेक्ट है या ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के थ्रू है। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन है, या तो फिर आप डायरेक्ट या अल्कोहल से अल्केन बना लेते, ये बीच में इंटरमीडिएट क्यों बनाया? तो आप डायरेक्ट अल्कोहल से अल्केन नहीं बना सकते। वाई? क्योंकि अल्कोहल में आपको पता है alcohol is what, R O H, इसमें ओ एच हाइड्रोक्सी ग्रुप होता है, and this O H hydroxy group it resist, it resist reduction, it resist reduction, इसकी वजह से डायरेक्ट आप अल्कोहल को अल्केन में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो ये जो अल्काइल हैलाइड आप यूज़ कर रहे हो ना इन रिडक्शन, तो वो कहाँ से ऑब्टेन होता है आपका? अल्कोहल से होता है। Now third is Wurtz reaction. तो वर्ट्स रिएक्शन में क्या होता है, आप दो अल्काइल हैलाइड लेते हो, एक दो, फिलहाल तो ये सेम है, अलग भी हो सकते हैं, वो हमने बताना है, तो याद रखो इसमें हमने दो अल्काइल हैलाइड लेने हैं, साथ में मेटालिक सोडियम लेना है। इसको आपने सिंपल नहीं बोलना, इसको आपने बोलना है metallic sodium. So alkyl halide react with metallic sodium in presence of dry ether to form alkane. जैसे ये एग्जाम्पल है, ये आपके पास मिथाइल आयोडाइड है, इसके दो मॉलिक्यूल लिए मैंने, साथ में दो मेटालिक सोडियम लिए, in the presence of dry ether medium ये बन गया इथेन और सोडियम आयोडाइड। ठीक है, दो मॉलिक्यूल। तो ये जो है ये फिलहाल सिमेट्रिकल अल्केन में बना रही हूँ। सिमेट्रिकल अल्केन मतलब ये देखो आप, ये सिमेट्रिकल है ना, है ना, सिमेट्रिकल है और ये सेम लिए थे क्योंकि। अब अगर आपने अनसिमेट्रिकल अल्केन बनाना है, जैसे प्रोपेन है जो ऑड नंबर होते हैं, ये सिमेट्रिकल है with even number of carbon. अगर आपने ऑड नंबर ऑफ कार्बन के साथ बनाना है तो यहाँ पे ये जो आप रिएक्टेंट मॉलिक्यूल ले रहे हो ना, ये दो तो सेम लिए थे, तो वो आपको अलग-अलग लेने पड़ेंगे।
तो उस केस में आप अनसिमेट्रिकल अल्केन बनाओगे, बट वहाँ पे वो रिएक्शन ज़्यादा फेवरेबल नहीं होती है वुर्ट्ज़ रिएक्शन। क्यों? क्योंकि सिमेट्रिकल में तो डायरेक्ट आपको ये प्रोडक्ट मिल रहा है, but in case of unsymmetrical alkane formation वहाँ पे आपको मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट बनता है। ये अकेला अकेला भी इसके साथ रिएक्ट करता है। So this is the reaction for the unsymmetrical alkane formation. यहाँ पे ये देखो आप प्रोपेन बना रहे हो, दो अल्काइल हैलाइड जो रिएक्ट करवा रहे हो कौन कौन से हैं, methyl bromide and ethyl bromide with two sodium in the presence of dry ether propane बना। अब यहाँ पे ये ऊपर वाला जो है ना, ये वाला, ये है for the formation of symmetrical alkane, जबकि नीचे वाली फॉर्मेशन जो है ये है for the formation of unsymmetrical alkane. तो यहाँ पे ये वुर्ट्ज़ रिएक्शन इस ये इस वाले रिएक्शन के फेवरेबल में नहीं होती है, ये इसकी लिमिटेशन भी है। वाई? बिकॉज मेन प्रोडक्ट तो बन ही रहा है, बट साथ में ये जो इंडिविजुअल है ना, मतलब कि मिथाइल ब्रोमाइड और इथाइल ब्रोमाइड, ये अकेले अकेले भी सोडियम के साथ रिएक्ट करके कुछ प्रोडक्ट बनाते हैं, तो वहाँ पे मिक्सचर बनता है। ठीक है, इसके बाद एक, अ, वो रह गया order of reactivity of halides. तो उसमें आपको पता है iodide they are most reactive, then bromide, then chlorine. ठीक है, फ्लोरीन को हम लेते ही नहीं है क्योंकि मैंने आपको बताया था उसकी जितनी भी रिएक्शंस है वो हाईली एक्सप्लोजिव इन नेचर होती हैं। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ऑर्डर था। Okay, so what are the limitations of the reactions? First है वुर्ट्ज़ रिएक्शन कि that it is suitable only for the preparation of symmetrical alkane. Second, we can not use this reaction for to prepare methane. Third, tertiary alkyl halide can not be use in this reaction. Tertiary alkyl halide क्या है? से कार्बन है वन टू थ्री, इसके आगे भी तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है, और इसके साथ में कोई हेलोजन ग्रुप लगा है। तो इसको आप इस रिएक्शन में यूज़ क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि अगर मान लो इसका मैकेनिज्म अगर आप देखो तो इसके दो मैकेनिज्म होते हैं, ठीक है। एक फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होता है जो कि वेपर फेज में होता है, एक दूसरा होता है इंटरमीडिएट फॉर्मेशन मैकेनिज्म जिसमें ऑर्गेनोमेटालिक कंपाउंड बनता है। तो अगर फ्री रेडिकल में देखो तो जो इसका फ्री रेडिकल बनता है ना, टर्शरी का फ्री रेडिकल, वो बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, वो आगे रिएक्ट ही नहीं कर पाता, तो जिसकी वजह से इसकी लिमिटेशन में आता है कि टर्शरी अल्काइल हैलाइड आप यूज़ नहीं कर सकते हो। सी द मैकेनिज्म, तो मैकेनिज्म दो होते हैं। फर्स्ट होता है intermediate formation of organometallic compound, second होता है intermediate formation of free radical. मैं आपको ये दोनों एक साथ करवाऊंगी ताकि आपको ईजिली लर्न भी हो जाए और ईजिली आप डिफ्रेंशिएट भी कर पाओ। फिलहाल के लिए इतना याद रखो, जो फ्री रेडिकल मैकेनिज्म है ये होता है अगर आपका कंपाउंड्स जो हैं या जो रिएक्शन है वो आपकी वेपर फेज में है, ठीक है। और ये वाला मैकेनिज्म ऑर्गेनोमेटालिक वाला ये तब होगा जब आपका रिएक्शन जो है वो सोल्यूशन फेज में है।
This is the first mechanism, intermediate formation of free radical. This is the second mechanism, intermediate formation of organometallic, organometallic compound. ठीक है, तो ये वेपर फेज में होगा जब रिएक्शन आपकी वेपर फेज में होती है, और ये होगा जब रिएक्शन आपकी सॉल्यूशन फेज में होती है। इसको आपने कैसे स्टार्ट करना है, फ्री रेडिकल को आपने फ्री रेडिकल बनाना है। तो यहाँ पे आप क्या लोगे, एक आर एक्स और एक एन ए। ऑर्गेनोमेटेलिक में आप एक आर एक्स लोगे, दो एन ए लोगे। ठीक है, जैसे स्टार्ट करते हैं। अभी यहाँ पे एक आर एक्स है, एक एन ए है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने आर का फ्री रेडिकल बनाना है। आर का फ्री रेडिकल बन जाएगा और एन ए एक्स बन जाएगा। ये तो अकेला था ही, अब थोड़ी इसको अकेला करना है, ये इसके साथ रिएक्ट कर जाएगा, इसका फ्री रेडिकल बन जाएगा। ठीक है, ये इतना समझ आ गया, फर्स्ट स्टेप है। इधर आओ, इधर क्या है, दो एन ए है, तो आर ने एन ए के साथ, ए इस आर ने एन ए के साथ चले जाना है और एक्स ने भी इसके साथ चले जाना है, क्योंकि ये दो है ना, तो मेरे पास आर एक्स और एक एन ए एक्स बन जाएगा। अब यहाँ देखो फ्री रेडिकल है, तो मान लो आपने सिमेट्रिकल अल्केन में देखा होगा we use two N A and two R X. ठीक है, हमारे पास रॉ मटेरियल क्या है, ये है ना, ये है रॉ मटेरियल, दो एन ए दो आर एक्स, दोनों में ही हमने कंप्लीट करना है बेटा। तो यहाँ पे आप देखो एक एन ए एक आर एक्स तो यूटिलाइज हो गया, एक एन ए एक आर एक्स तो यूटिलाइज हो गया, दूसरा भी सेम ऐसे ही यूटिलाइज हो जाता है, तो सेकेंड रिएक्शन भी सेम ही रहती है और ये बनता है आपके पास। तो आप देखो कंपाउंड में जो बना था वो तो पूरा हो गया ना। मैं यहाँ पे रिएक्शन लिख देती हूँ पहले। देखो एक आर एक्स इधर यूज़ हो गया, सेकेंड आर एक्स इधर यूज़ हो गया, दो एन ए भी यूज़ हो गए। कंपाउंड में दो एन एक्स बने थे, बन गए। अब ये जो दो फ्री रेडिकल बचे हैं ये आपस में कंबाइन कर जाएँगे आर आर बनाने के लिए, बन गया ये वाला कंपाउंड भी। तो ये समझ लग गया। अब इधर आओ ऑर्गेनोमेटेलिक, इसमें आप देखो दो एन ए और एक आर एक्स आपने यूज़ कर लिया और आपने एक एन ए एक्स भी बना लिया। क्या बच गया, एक एन ए एक्स बनना बाकी है और एक आर आर बनना बाकी है, और हमारे पास रॉ मटेरियल में एक आर एक्स बचता है, तो एक आर एक्स प्लस ये जो बना है, ये दोनों कंबाइन करके क्या बनाएँगे, R R plus N A X. Okay, I hope this is clear to you all. तो पहले आप इसको ध्यान में रखो, ठीक है, क्या बनना है क्या नहीं बनना है। अच्छा, ड्राई ईथर मीडियम आप भूल मत जाना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक बार दोबारा रिवाइज करवा देती हूँ मैं आपको। फ्री रेडिकल मैकेनिज्म जो वेपर फेस में होता है उसमें आपने स्टार्टिंग कंपोनेंट लेना है आर एक्स और एक एन ए, ठीक है, इससे आपका एक आर फ्री रेडिकल और एन ए एक्स बन जाता है। ठीक है, अब मैंने, मेरे को पता है हमें ये दो आर एक्स यूज़ करने हैं, दो एन ए, तो सेम रिएक्शन एक और बार होगी और मेरे पास दो फ्री रेडिकल और दो एन एक्स, ये जो फ्री रेडिकल हैं ये आपस में कंबाइन कर जाएँगे टू फॉर्म आर आर।
क्लियर? इधर देखो ऑर्गेनोमेटालिक वाली जो सॉल्यूशन फेस में होती है जब रिएक्शन, यहाँ पे आर एक्स प्लस दो एन ए क्या बना, एक आर एन ए प्लस एक R N A plus N A X. और मैंने यहाँ पे गलत कर दिया था, ये ऊपर ये मैंने, अ, आर एक्स ही बना दिया, आर एन ए बनना था, ठीक है, इधर भी आर एन ए बनना था, तभी आर आर और एन एक्स बनता, ठीक है। ये करेक्शन है, यहाँ पे देख लो, ये आर एन ए बना था, इसलिए भी चलो एक बार दोबारा भी करवा दिया मैंने। तो आर एन ए और एन ए एक्स, फिर ये तो बन गया क्योंकि ये तो इधर भी प्रोडक्ट में है ही। R N A, R N A plus एक और आर एक्स रॉ मटेरियल में जो है, ये कंबाइन करेंगे to form R R plus N A X. The next that is Corey House, Corey House synthesis. इसमें आप क्या करते हो, एक अल्काइल हैलाइड लेते हो which reacts with lithium di alkyl copper to form alkane, और साथ में ही बनते हैं। ये कैसे हो रही है, आपके पास अल्काइल हैलाइड है R X R dash X और R two C U L I. ये मैंने अलग-अलग इसलिए लिखे हैं क्योंकि मैंने बताना था कौन किसके साथ जाएगा। वैसे आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो R two C U L I, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या होगा, ये आर और आर डैश अलग-अलग हैं, इसीलिए इसको आर और आर डैश लिखा है, ठीक है। होगा क्या, यहाँ पे आपके पास एक आर और आर डैश ये सेपरेट हो जाएँगे, are to sorry are और सी यू और एल आई और एक्स, ये ऐसे अलग-अलग हो जाएँगे, ठीक है। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए रिएक्शन देखते हैं। This is the example, और ये जो है this is N butyl bromide and this is lithium dimethyl copper. तो अब क्या होगा, एक आर इसके साथ चला जाएगा आर डैश के साथ। बेसिकली क्या है, ये वाला आर डैश है, ये एक्स है, ये आर है, सी यू एल आई तो सेम है। तो हमने देखा था ना आर और आर डैश, तो आर और आर डैश जब लगेगा तो यहाँ पे ये एन ब्यूटाइल से एन पेंटेन बन जाएगा, ठीक है। So what is formed over here is C H three C H two which is three times and C H three three four five, this is N pentane. साथ में क्या बनेगा, आर सी यू मतलब कि C H three C U plus क्या बनना था, एल आई एक्स मतलब कि L I B R, L I B R. So this R two C U L I, जो ये लिथियम डाई अल्काइल कॉपर हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, ये जो हम यूज़ कर रहे हैं ये भी अल्काइल हैलाइड से ही प्रिपेयर किया जाता है। कैसे? आप अल्काइल हैलाइड लेते हो, फिर दो लिथियम लेते हो in the presence of dry ether, एक आर के साथ चला जाएगा, एक एक्स के साथ, आर एल आई और एल आई एक्स। ये सेम ही है जैसे आपने वो इंटरमीडिएट ये वाली की थी ना, आर एक्स और टू एन ए, बस एन ए की जगह पे इन्होंने यहाँ पे एल आई लिखा है। सेकेंड स्टेप थोड़ा सा अलग है, इसको लेते हैं, इसके हम दो मॉलिक्यूल लेंगे, तो two R L I along with C U X, ये नया है, ठीक है, ये तो ये यूज़ कर रहे हैं, बट यहाँ पे एन ए एक्स की जगह या आर एक्स की जगह सी यू एक्स यूज़ कर रहे हैं। तो ये जब आप करोगे तो यहाँ पे आपको R two C U L I मिल जाएगा और एल आई एक्स। ये आपको एज इट इज़ याद करना पड़ेगा कि how this lithium dimethyl copper is prepare. For a hint आप ये याद कर सकते हो कि फर्स्ट स्टेप इज़ सेम जैसे आपने वर्ट्ज़ रिएक्शन में किया था, बट एन ए की जगह पे यहाँ, यहाँ पर एल आई है, और फिर जो प्रोडक्ट बना है एक तो वही लिया आपने और दूसरा आपने सी यू एक्स लिया, ठीक है। अगर आपको इस रिएक्शन में अल्केन की गुड यील्ड चाहिए तो जो आप अल्काइल हैलाइड यहाँ पे यूज़ कर रहे हो ना, वो जनरली प्राइमरी लेना होता है, प्राइमरी अल्काइल हैलाइड, ठीक है। और मतलब कि इस केस में यहाँ पे आप ले रहे हो, यहाँ पे दो अल्काइल हैलाइड ले रहे हो ना, एक आर एक्स एक are to, मतलब दो अल्काइल ग्रुप ले रहे हो। तो यहाँ पे ये जो आर एक्स है इसमें ये जो आर है ये प्राइमरी होना चाहिए अच्छी यील्ड के लिए, और ये वाला जो है alkyl group with the lithium dialkyl copper, ये कुछ भी हो सकता है, प्राइमरी भी, सेकेंडरी भी, टर्शरी भी, ये तीनों में चलेगा। ये वाला, ये वाला प्राइमरी ही होना चाहिए for good yield. Main point कि जो कोरे हाउस सिंथेसिस है वो बेटर रिएक्शन है देन द वर्ट्स रिएक्शन। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि वर्ट्स रिएक्शन की एक लिमिटेशन थी कि आप that Wurtz reaction is suitable only for the preparation of symmetrical alkane, but Corey House synthesis reaction में ऐसा कुछ नहीं है। इसमें आप सिमेट्रिकल अल्केन हो, अनसिमेट्रिकल अल्केन हो, स्ट्रेट चेन हो, ब्रांच्ड हो, सब तरह के अल्केन ये इससे प्रिपेयर कर सकते हो। इसीलिए ये बेटर है देन वर्ट्स रिएक्शन। अगर वन मार्क में कहीं आ गया तो इसके लिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसका अब हमने मैकेनिज्म भी करना है।